बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक्सपर्ट सिस्टम के Components को आज डिस्कस करेंगे। तो एक्सपर्ट सिस्टम में हमारे पास थ्री मेजर Components होते हैं। एक तो User Interface है, जिसपे यूज़र जो है अपनी क्वेरी को पोस्ट करता है और उसी इंटरफेस पर फिर उसको रिजल्ट भी रिटर्न किया जाता है। अच्छा, जब यूज़र अपनी क्वेरी को पोस्ट करता है तो वो इन्फरेंस इंजन के पास जाती है और इन्फरेंस इंजन जो है फिर उस क्वेरी से मुतालिक जो रिलेटेड रूल्स होते हैं और फैक्ट्स होते हैं वो Knowledge base से एक्सट्रैक्ट करता है, उसको प्रोसेस करता है और फिर रिजल्ट जो है वापस यूज़र को डिलीवर कर देता है। अच्छा, जो Knowledge base होती है इसमें फैक्ट्स भी होते हैं और रूल्स भी होते हैं। फैक्ट्स से मुराद ये है कि जैसे एक शख्स है एक्स, उसको फीवर है, एक्स जो है उसके बॉडी पे पैचेस हैं, तो इस तरह की ये ये चीज़ें जो है फैक्ट्स जो है वो इसमें भी है और वो यूज़र की क्वेरी से भी एक्सट्रैक्ट होते हैं। इसके अलावा रूल्स होते हैं कि अगर फीवर इतना हो और इस तरह के पैचेस हों तो उसको जो है मीजल्स है, और इस तरह के इस तरह का फीवर हो और इस तरह की एज हो और इस तरह के पैचेस हो तो वो मॉन्की पॉक्स भी हो सकती है। तो इस तरह के जो रूल्स होते हैं ना, जो इफ देन की फॉर्म में होते हैं, वो हमारे पास Knowledge base के अंदर मौजूद होते हैं। तो User Interface के हवाले से देखते हैं। The user interface is the part of the system which takes in the user's query in a readable form, यानी जिसको यूजर भी अंडरस्टैंड कर सकता है, and passes it to the inference engine. It then displays the results to the user. ठीक है, तो यूजर की क्वेरी जो है वो रीडेबल फॉर्म में होती है, इसको यूजर भी अंडरस्टैंड कर सकता है, वो इन्फरेंस इंजन को पास होती है और जो रिजल्ट आते हैं वो वापस यूजर को डिलीवर कर दिए जाते हैं। And the knowledge base is the collection of facts and rules which describe all the knowledge about the problem domain. जिस भी आप, जैसे मैंने आपको एक मेडिकल के डोमेन की एग्जांपल दी, इसी तरह अगर आप यूनिवर्सिटी की Knowledge base बनाना चाह रहे हैं और तमाम जो दुनिया में यूनिवर्सिटीज़ हैं वो किस वक्त में कितनी परसेंटेज पे किस तरह से किन स्टूडेंट्स को स्कॉलरशिप ऑफर करती हैं, उसके बारे में अगर स्टूडेंट क्वेरी करना चाह रहा है, तो अगर आप इस तरह की Knowledge base बनाना चाह रहे हैं तो उसमें उसके हवाले से वो डोमेन हो जाएगा। ठीक है, तो जिस भी डोमेन की Knowledge base होगी उसमें उसके लिहाज से फैक्ट्स और रूल्स जो है वो मौजूद होंगे। The inference engine is the part of the system that chooses which facts and rules to apply when trying to solve the user's query. ये इन्फरेंस इंजन का काम है कि वो यूजर की क्वेरी के मुताबिक रूल्स और फैक्ट्स को एक्सट्रैक्ट करके उसको प्रोसेस करके और फिर जो भी नतीजा आए वो यूजर को वापस करे। इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो इस मॉडल के हिसाब से मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहूँगा, वो ये है कि इन्फरेंस इंजन और Knowledge base में डोमेन के हिसाब से क्या फर्क है। ठीक है, तो याद रखिएगा कि जो Knowledge base होता है वो domain-specific होता है और उसमें जो इंफॉर्मेशन होती है वो डोमेन के हिसाब से होती है। जैसे मैंने मेडिकल की एग्जांपल आपको दी तो उसमें जो डेटा होगा रिलेटेड वो मेडिकल के हिसाब से होगा, लेकिन जो इन्फरेंस इंजन है ना उसमें जो रूल्स हैं वो किसी लॉजिक पे बेस कर रहे होंगे। यानी जैसे हमारे पास प्रोपोजिशनल लॉजिक है, फर्स्ट ऑर्डर प्रेडिकेट लॉजिक है, मॉडल लॉजिक है, डिस्क्रिप्शन लॉजिक है। तो ये जो लॉजिक्स हैं ये इन्फ्रेंस इंजन में होंगी जो कि डोमेन इंडिपेंडेंट होंगी, यानी यहाँ पर जो भी प्रोसेसिंग होगी वो आपके पास एक्स वाई जेड वेरिएबल्स की टर्म्स में, ए बी सी वेरिएबल्स की टर्म्स में होंगी। और यहाँ पर जो इंफॉर्मेशन होगी वो ये होगी कि ए के बिहाफ पे हम क्या चीज़ आइडेंटिफाई कर रहे हैं, ठीक है, हम आइडेंटिफाई कर रहे हैं कि उसको कितना फीवर है। बी के उस पर हम आइडेंटिफाई कर रहे हैं कि उसके पास उसके बॉडी पे जो पैचेस हैं वो किस टाइप के हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो इंफॉर्मेशन होगी वो रियल वर्ल्ड की टर्म्स में होगी, लेकिन जब वो कन्वर्ट होगी इन्फरेंस इंजन में तो वहां पर हमारे पास लॉजिक कारफरमा होगी, जो कि हम इस कोर्स में बतदरीज आगे डिफरेंट फॉर्म ऑफ लॉजिक्स को डिस्कस करेंगे। तो इन्फरेंस इंजन जो है ये लॉजिक्स पे काम करता है और उसके लिए वो वेरिएबल्स कारफरमा हो जाते हैं, जैसे कि अब हम आगे प्रोपोजिशनल लॉजिक में देखेंगे। लेकिन नॉलेज बेस जो होता है वो हमेशा डोमेन स्पेसिफिक होता है। यही वजह होती है कि यूजर जब अपनी क्वेरी को पोस्ट करता है तो वो फिर नॉलेज बेस में जाके उन्हीं टर्म्स के साथ मैच होती है, और जब इन्फरेंस इंजन किसी कंक्लूजन पे पहुंचता है तो वो कंक्लूजन वापस नॉलेज बेस की टर्म्स पर मैप होके यूजर को रिजल्ट वापस होता है। तो यूजर को बिल्कुल ऐसा लगता है कि जिस डोमेन के हिसाब से उसने क्वेरी की थी उसी टर्म्स में उसको रिजल्ट वापस आया है। मिसाल के तौर पे अगर उसने स्टॉक एक्सचेंज और शेयर्स वगैरह के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए थी तो उसी की टर्म्स में उसको रिजल्ट वापस मिलेगा। तो ये जहन में रखिएगा कि नॉलेज बेस जो होता है वो डोमेन स्पेसिफिक होता है और जो इन्फ्रेंस इंजन होता है वो डोमेन इंडिपेंडेंट होता है। ठीक है, थैंक यू वेरी मच।